दीप मॉर्निंग, क्या कुछ हुआ है इंटरनेशनल मार्केट्स में, कुछ बड़ा हुआ है और कहाँ नजर रखनी है?
ऐसा ज़्यादा कुछ बड़ा नहीं हुआ है। सबसे बड़ी बात तो कल ऑफ कोर्स एप्पल के नए प्रोडक्ट्स की लॉन्च ही थी। नया आईफोन 15 आ गया है और इसका इंतज़ार भी था बाजार को सबको। ऑफ कोर्स टेक्नोलॉजी अपग्रेड्स इनके काफ़ी आए हैं। अब तक का लाइटेस्ट आईफोन इसे बताया जा रहा है, टाइटेनियम केसिंग भी है। चार वेरिएंट्स में इसे लॉन्च किया गया है, तो उस पर बाजार की नज़र है। iPhone 15, iPhone Pro, iPhone Pro Max करके चार कैटेगरीज में ये लॉन्च किया गया है। भारत के प्राइसेस की बात करेंगे तो अस्सी हज़ार से एक लाख साठ हज़ार में ये चार वेरिएंट्स आपको मिलेंगे। तो काफ़ी एक्साइटमेंट था इसको लेकर। इसके अलावा नई आई वॉच आपके लिए लॉन्च हो रही है, यूएसबी सी पोर्ट के साथ आपको ये आते हुए दिख रहे हैं। नए एयरपॉड्स भी आते हुए दिख रहे हैं, तो वहाँ पर भी है। कुछ और टेक्नोलॉजिकल रिलेटेड अपग्रेड्स भी इन्होंने दिखाए हैं। बट बाजार लॉन्च के बाद थोड़ा निराश हुआ। पौने दो परसेंट आपने एप्पल के शेयर को कल गिरते हुए देखा। वो इसलिए है क्योंकि जो एंट्री लेवल पर इन्होंने प्राइसिंग करी है नाइन नाइन्टी नाइन डॉलर्स जो यूएस में है थाउजेंड डॉलर्स की, वो पिछले आईफोन वर्जन में भी यही आपका एंट्री प्राइस था। तो एंट्री प्राइस में इन्होंने बदलाव नहीं किया है। तो एक तरह से बाजार ने इसे नेगेटिव लिया है कि इन्होंने अपना एंट्री प्राइस बढ़ाया नहीं है, तो शायद थोड़ा आगे जाके मार्जिन प्रेशर इसकी वजह से दिख सकता है। बट दूसरी तरफ से बाजार इसे पॉजिटिव भी देख रहा है क्योंकि एप्पल को रियलाइज़ हो रहा है कि एंट्री लेवल पर उन्हें अपनी सेल्स बढ़ाने की ज़रूरत है या फिर जो पुराने यूज़र्स हैं आईफोन के उनको अपग्रेड कराने की ज़रूरत है, इसलिए उन्होंने एंट्री लेवल फ़ोन का प्राइस बढ़ाया नहीं है। तो दोनों तरफ से इसका इंटरप्रिटेशन किया जा रहा है। बट ऑफकोर्स कल लॉन्च के बाद करीब पौने दो परसेंट आपके लिए शेयर फिसला और पिछले हफ्ते में करीब सात परसेंट की गिरावट आपको यहाँ पर आती हुई दिख रही है। तो एक तरह से एप्पल के शेयर में रिसेंटली प्रेशर है और एक जो उम्मीद थी कि नए लॉन्च से आप देखेंगे कि शेयर में रिबाउंड आते हुए दिखे, वो तो कल नहीं हुआ। इनफैक्ट लॉन्च के बाद पौने दो परसेंट नीचे ही आपको बंद होते हुए दिखा है। अमेरिकी बाजारों में भी देखें तो कल तीन दिन की तेजी पर आपको ब्रेक लगते हुए दिखा है। डाउ की रेंज थोड़ी बड़ी थी, इससे पहले दो सेशन में 200 पॉइंट की रेंज थी, कल हमने 300 पॉइंट की रेंज देखी। इंट्राडे में एक बढ़िया मूव आई और फिर उतनी ही शार्प आपने गिरावट भी आते हुए देखी। तो दिन की ऊंचाई से करीब 200 अंक फिसलकर डाउ ऑलमोस्ट फ्लैट बंद हुआ है, 20 अंक नीचे आपको बंद होते हुए दिखा है। नैस्डैक में ऑफकोर्स ज़्यादा प्रेशर आपको आते हुए दिखा और ये एक्सपेक्टेड भी था। एक परसेंट कल नैस्डैक आपके लिए फिसला है। एक तो एप्पल की वजह से प्रेशर आते हुए दिखा, दूसरा Oracle की वजह से हमने प्रेशर आते हुए दिखा। अब परसों ये Oracle के नंबर्स आ गए थे, पोस्ट मार्केट ट्रेडिंग में नौ परसेंट नीचे था, कल साढ़े तीन, साढ़े तेरह परसेंट इंट्राडे में ये शेयर आपको टूटते हुए दिखा है, जो 21 साल में सबसे खराब परफॉर्मेंस थी इस कंपनी के लिए। तो एक्सपेक्टेड था कि नैस्डैक के लिए कमजोर सेशन होने वाला है, जब हमारे बाजार भी बंद है तो नैस्डैक फ्यूचर ज़्यादा प्रेशर दिखा रहे थे और उसी लिहाज से हमने देखा कि कल आपके लिए Oracle साढ़े तेरह परसेंट टूटा, इसलिए नैस्डैक में प्रेशर आते हुए दिखा। उसके सामने Russell 2000 ये आपके लिए सपाट रहा, VIX इनका कल तीन परसेंट ऊपर आते हुए दिखा है। तो ये पूरा एक्शन था जहां तक अमेरिकी बाजारों का सवाल है। स्टॉक स्पेसिफिक डे था, थोड़े एनर्जी शेयर्स में आपने खरीदारी आती हुई देखी थी, बट अदरवाइज कुछ और ज़्यादा बड़ी मूव्स नहीं आई हैं।
आज के लिए इंपॉर्टेंट आपके लिए अगस्त महीने का रिटेल महंगाई डेटा रहने वाला है। सबकी नज़र इस पे पड़ी हुई है क्योंकि एग्जैक्टली एक हफ्ते बाद 20 तारीख को फेड की पॉलिसी भी आने वाली है। अगस्त में जो आपकी रिटेल महंगाई है वो बढ़कर आने वाली है। पिछले महीने 3.2 परसेंट की थी, अब ये बढ़कर 3.6 परसेंट की रहेगी। तो वैसे तो आप देख सकते हैं कि महंगाई पर लगातार दूसरे मंथ आप ग्रोथ का ट्रेंड देखने वाले हैं, बट जो कोर महंगाई है वो आपके लिए गिर कर आने वाली है। जुलाई में 4.7 परसेंट था कोर सीपीआई, जो अब गिरकर 4.3 परसेंट आने वाला है। तो दोनों तरफ से इस डेटा को आप देख सकते हैं। कोर महंगाई आपकी कूल ऑफ हो रही है, पाँच परसेंट के लेवल पर थी कुछ समय पहले, वहां से अब आपके 4.3 परसेंट पर आएगी, तो वहां पर राहत मिलेगी, बट ओवरऑल आपकी महंगाई बढ़कर आएगी। फिलहाल तिरानवे परसेंट जानकार मान रहे हैं कि अगले हफ्ते तो फेड आपके रेट्स नहीं बढ़ाएगा, बट शायद नवंबर या दिसंबर में रेट हाइक जरूर होने वाला है, ये मान के बाजार चल रहा है। इनकी जो दस साल की बॉन्ड यील्ड है वो पिछले कुछ दिनों से एक रेंज में है, 4.3 परसेंट के आसपास बरकरार दिख रही है। यूरोप में कल आपने मिला जुला एक्शन देखा है। कमोडिटीज़ की बात करें तो डॉलर इंडेक्स में कल थोड़ी मूव आई है, बट कच्चे तेल में कल बड़ी मूव आपको आती हुई दिखी है। दस महीने में पहली बार कच्चा तेल आपके लिए 92 डॉलर्स के ऊपर जाते हुए दिख रहा है, तो फ्रेश दस महीने की ऊंचाई पर आया है। ओपेक ने 2023 का तेल डिमांड ग्रोथ मजबूत रहने का अनुमान लगाया है। हालांकि आईईए इन्होंने 2024 के लिए डिमांड ग्रोथ का आउटलुक घटाया है। डिमांड बढ़ेगी 2024 में, बट जो पहले आउटलुक था उसके मुकाबले थोड़ी कम बढ़ेगी। सितंबर के महीने में भी कह रहे हैं कि डिमांड थोड़ी घटने वाली है। तो दोनों तरफ के आपके आउटलुक आ रहे हैं, बट कल कच्चा तेल आपके लिए फिर से बढ़कर आया है, 92 डॉलर्स के ऊपर इस समय ब्रेंट ट्रेड करते हुए दिख रहा है। सोने में नरमी छाई हुई है, करीब एक हफ्ते के निचले स्तर पर, दो हफ्ते के निचले स्तर पर सोना ट्रेड कर रहा है। चांदी में मुनाफा वसूली हुई है और बेस मेटल्स में भी आपने कल खराब दिन ही देखा है। तो ओवरऑल थोड़े सुस्ती के संकेत एक बार फिर से बाजार से आ रहे हैं, कुछ ज़्यादा खास हुआ नहीं है। आज अहम डेटा आने वाला है और आज के बाद अगले दो ट्रेडिंग सेशन भी अहम डेटा ही रहेगा, तो उस पर बाजार का रिएक्शन आते हुए जरूर दिखेगा।